Hey guys, welcome back to Chill Medicos. तो यार आज जो अपना टॉपिक होने वाला है ना, वो अपना होने वाला है water pollution के ऊपर। यार water pollution तो अपन कब से पार्ट पढ़ते आ रहे हैं यार, ठीक है, ज़िंदगी से पढ़ते आ रहे हैं क्या होता है, बट फिर भी मैं आपको पढ़ा देता हूँ। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको सारी biochemistry यार बेसिक से पढ़ाते आ रहा हूँ, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं जो छोड़ रहा हूँ मैं, सारे कवर करते आ रहा हूँ जो आपको university में इंपॉर्टेंट हैं, पूछे जाते हैं मेनली। और जो नोट्स वगैरह हैं ये भी आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ मैं अपने telegram channel पे, इसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूँ। यार नोट्स बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं यार ड्यूरिंग दी एग्ज़ाम टाइम, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम पे आप सारी बुक पढ़ने नहीं बैठोगे, ठीक है, वहाँ पे आपको नोट्स ही काम का आने वाले हैं, तो मेरे आप सारे नोट्स ले लेना, ठीक है। स्टार्ट करते हैं यार अपना टॉपिक water pollution, ठीक है। तो water intended for human consumption should be free from, ठीक है। तो मतलब यार अपने को कंजप कंजप्शन करना है water का, ठीक है। तो आप क्या सोचते हो कि आपको पानी कैसा मिलना चाहिए, ठीक है। तो आप यही सोचोगे ना कि उसमें यार हार्मफुल केमिकल सब्सटेंस ना हो कोई, ठीक है, पैथोजेनिक ऑर्गन ना हो कोई, ठीक है, आज फिर उसका कोई कलर ना दिख रहा हो आपको, पानी का कलर छोड़ के कोई बदबू आ रही होगी, तो इन चीज़ों को आप अवॉइड करना चाहोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि यार कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो कि कंटामिनेटेड water का कंजप्शन करना चाहेगा, ठीक है। तो ये सारी हार्मफुल जितनी भी यहाँ पे सब्सटेंसेस हैं, ऑर्गेनिज्म हैं, ठीक है, पैथोजेनिक, और जो कलर और ऑर्डर है, तो ये बहुत मैटर करता है water में, ठीक है, कंजप्शन के लिए। तो अब देखो यार water में जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो एक तो अपनी नेचुरल हो सकती है, ठीक है, जो नेचर से ही आ रही हैं, और दूसरी हो सकती है अपनी मैन मेड, ठीक है। तो नेचुरल में क्या क्या इम्प्योरिटीज़ हो सकती हैं? नाइट्रोजन, ठीक है, नॉर्मली हो सकती है, carbon dioxide, hydrogen sulphide and minerals, ये सारे के सारे नेचुरल अकरिंग एलिमेंट्स होते हैं यार, ठीक है। तो ये ना water को क्या कर सकते हैं, कंटामिनेट कर सकते हैं बाय नेचुरली, ठीक है। बट लेकिन मैन मेड इम्प्योरिटीज़ की बात करते हैं, ठीक है। तो इसमें जो फर्स्ट यार वो है human activity. Human activity तो आप जानती होगी, ह्यूमंस की एक्टिविटी आजकल बहुत ही ख़तरनाक लेवल पे चल रही है यार, ठीक है। क्या होता है कभी कभी कोई जा रहा है, ठीक है, कोई सामान पड़ा है उसके पास, नीचे दिख रही है नदी दिख रही है, नदी में ही डाल दिया, ठीक है। दिस इज यार कंटामिनेशन ऑफ water, ठीक है। बहुत सारे लोग होते हैं यार, बस में जा रहे हैं, कहीं अपने को ब्रिज मिलता है, नीचे पानी है, सोचते हैं यार रोड पे नहीं फेंक रहे, चलो पानी में ही फेंक देते हैं, ठीक है। तो ऐसी ह्यूमंस की एक्टिविटी होती है, ठीक है। ऐसे मान के चलो और एक्टिविटी बताता हूँ आपको, कोई कोई होता है जो भाई नदी पे जाके, तालाब पे जाके क्लॉथ वॉश कर रहा है, ठीक है, नहा रहे हैं, ठीक है, किसके साथ, सोप के साथ, ठीक है। तो सोप का जो जितना भी जो झाग बनता है वो सारा का सारा केमिकल्स हैं यार, जो कि कंटामिनेट कर देते हैं water को।
और देखते हैं अर्बनाइजेशन, ठीक है। अर्बनाइजेशन में क्या आता है, ऐसे मान चलो कि कहीं पे शहरीकरण हो रहा है, ठीक है, दैट्स कॉल्ड अर्बनाइजेशन। तो क्या होता है वहाँ पे न्यू बिल्डिंग्स बनेंगी यार, ठीक है, बिल्डिंग्स बनती हैं तो उनका बनने के बनने के लिए जो मटेरियल लगता है, कुछ वेस्ट मटेरियल निकलता है निकलता है जो कि डिस्पोज हो जाता है water में, ठीक है, तो उस वजह से भी अपने कंटामिनेशन देखने को मिलता है water का, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है कि जो आपका औद्योगिकरण होता है, ठीक, जहाँ पे कि बहुत बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज़ लगती हैं, तो क्या होता है कि उनमें भी यार जो उनका वेस्ट प्रोडक्ट रहता है, ठीक है, वो मोस्टली ना सीवेज के थ्रू ना नदी तालाब इनमें ड्रेन कर दिया जाता है, इस वजह से भी अपने water का कंटामिनेशन होता है। और देखते हैं यार एग्रीकल्चर एंड डोमेस्टिक वेस्ट, ठीक है, एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो आपने देखा होगा कि एग्रीकल्चर में क्या होता है कि ऐसे मान चलो बरसात का मौसम आया, ठीक है, कोई भी यार फार्मर उसने अपनी क्रॉप लगा दी, ठीक है, तो अब क्या होगा, उससे बचने के लिए वो पेस्टिसाइड्स, ठीक है, हर्बिसाइड्स का यूज़ करता है। आजकल केमिकली जो हर्बिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स मिल रहे हैं ना, उनका यूज़ होता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग तो बहुत कम ही बची है आज। तो क्या होता है, जो स्प्रे करने के बाद जो बचता है ना नीचे केमिकल जो आपने स्प्रे कर दिया और आगे बारिश होगी तो वो सारा का सारा पानी के साथ इकट्ठा होके क्या होगा, नदी तालाब इनमें पहुँच जाएगा। फाइनली जो आप एग्रीकल्चर को या फिर जो आपकी फार्मिंग है, ठीक है, क्रॉप है, उसको आप जो पेस्टिसाइड्स हर्बिसाइड्स प्रोवाइड करवाते हो ना, वो फाइनली पहुँच जाती है नदी तालाब इन सब चीज़ों में। तो फाइनली क्या हो रहा है, अपना कंटामिनेशन हो रहा है, ठीक है, डोमेस्टिक वेस्ट, ठीक है, ये तो अपना ही है यार, नॉर्मली अपन घर पे खाना बना रहे हैं, ठीक है, कुछ अपना भी होता है यार वेस्ट वगैरह, वो अपन सारा का सारा नालों के थ्रू नदियों में पास कर देते हैं। बहुत बड़ी सिटियों में आपने देखा होगा जैसे इंदौर, भोपाल, ठीक है, ट्रेन से जाते हुए तो नाले बहुत बड़े बड़े दिखते हैं, ठीक है, और वही बहुत ही कंटामिनेटेड होते हैं। आगे चलते हैं ऑर्गेनिक वाटर पॉल्यूटेंट्स, ठीक है। अब क्या होता है, जो वाटर पॉल्यूटेंट्स इसमें अपन ऑर्गेनिक देखने वाले हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक में क्या कह सकता है, तो नॉर्मल डिसॉल्व ऑक्सीजन का मतलब क्या है, एक water है, ठीक है, water है, तो water में यार एक स्पेसिफिक अमाउंट में ऑक्सीजन डिसॉल्व रहती है, ठीक है, कंटेंट होती है, जिसका अमाउंट होता है four to six part per million, ठीक है, जिसे अपन पीपीएम बोलते हैं। अगर इससे आपकी जो ऑक्सीजन अगर कम होती है तो वो water हो जाता है कंटामिनेटेड, ठीक है। ऑर्गेनिक वेस्ट, ठीक है, जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसको मेज़र अपन टू टाइप से कर सकते हैं। एक तो होता है बायोकेमिकल ऑर्गेनिक डिमांड, ठीक, और दूसरी होती है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड सॉरी, ठीक है, और chemical oxygen demand. Biochemical oxygen demand में क्या होता है यार कि जो बायोलॉजिकल एजेंट्स होते हैं उनके थ्रू जो अपनी ऑक्सीजन है, ठीक है, वो डिप्लीट हो रही क्योंकि उनकी डिमांड है ऑक्सीजन की। और केमिकल ऑक्सीजन डिमांड मतलब कि जो केमिकल्स आप डाल रहे हो उन वजह से जो ऑक्सीजन का डिप्लेशन हो रहा है, ठीक है, तो उस ऑक्सीजन को अपन मेज़र करते हैं। दोनों टाइप के ऑक्सीजन को अपन ऑक्सीजन डिमांड्स को अपन मेज़र करते हैं, इससे अपन पता चलता है कि ऑर्गेनिक वेस्ट कैसा है, कितना है उसमें, ठीक है।
अब क्या होता है यार कि हर्बिसाइड्स, ठीक है, हर्ब्स को मारने के लिए होती हैं, ठीक है। सॉइल इंसेक्टिसाइड्स मतलब कि आपके कोई भी इंसेक्ट्स हैं वो जो कि सॉइल में प्रेजेंट्स हैं उनको मारना है आपको, ठीक है। और क्लोरीनेटिंग हाइड्रोकार्बन्स, ये सारी चीज़ क्या होती हैं अपनी पेस्टिसाइड्स, ठीक है, जो कि बाद में जाके पहले तो अपन क्रॉप में ऐड करते हैं नॉर्मली इसको प्रिवेंट करने के लिए, और वो फाइनली क्या हो जाती है जाके water में मिल जाती है, जो कि बहुत बहुत बड़े रिसोर्स होते हैं यार water के, ठीक है, जैसे कि आपकी नदी, तालाब, ठीक है, डैम वगैरह, ये सब चीज़ें, ठीक है। इनऑर्गेनिक वाटर पॉल्यूटेंट्स में क्या आते हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट, ठीक है, कंटेन टॉक्सिक एजेंट्स जैसे डिटर्जेंट्स का सॉल्वेंट, साइनाइड्स, हैवी मेटल्स जैसे कि अपना क्या H G P V and arsenic, ठीक है, ये तीनों आप याद रखना। और मिनरल्स, ठीक है, जिसमें अपना फ्लोराइड आता है, सेलेनियम आता है, ठीक है, और बहुत सारे अमोनिया, डाइस, ठीक है, और पिगमेंट्स, ये सारे के सारे ऐड कर दीजिए water में, ठीक है, ये सारे के सारे अपनी इनऑर्गेनिक। अब बात करते हैं फिजिकल वाटर पॉल्यूटेंट्स की, जो फिजिकली होते हैं, ठीक है। आपको पता है कि यार बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स, ठीक है, तो उनका जो वेस्ट रहता है यार वो भी कभी-कभी water में डिस्क्लोज कर दिया जाता है, इस वजह से वहाँ पे कंटामिनेशन देखने को मिलता है। Radioactive substance generated in nuclear water plants, ठीक है, एंड न्यूक्लियर वेपन्स, ठीक है, इसमें जो अपने रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं उनका यूज़ किया जाता है और उनके डिस्पोजल के लिए कभी-कभी water का यूज़ कर लिया जाता है, वाटर बॉडीज़ में उनको डिस्पोज कर दिया जाता है। एक गलत बात है यार, ठीक है, जो कि काफ़ी हार्मफुल हो सकता है, इनकी वजह से जेनेटिक म्यूटेशंस, ठीक है, एंड बहुत सारी डिफॉर्मिटीज़, डिसीज़ cause हो सकती हैं यार ह्यूमन पॉपुलेशन में, तो इसलिए यार इन चीज़ों को ना अवॉइड करना चाहिए अपने को। आगे देखते हैं इफेक्ट ऑफ ह्यूमन हेल्थ। तो अपना कंटामिनेशन देख लिया, तो इसकी वजह से जो ह्यूमन की हेल्थ है उसके ऊपर क्या इफेक्ट आ सकता है, ठीक है। तो क्या हो सकता है, water related disorder classified follows, मतलब कि इन सारी कंटामिनेशन की वजह से बहुत सारे डिसऑर्डर्स आ सकते हैं। पहले हो सकते हैं कौन सी, बायोलॉजिकल वाटर बॉर्न डिसऑर्डर्स, ठीक, और दूसरे केमिकल वाटर बॉर्न डिसऑर्डर्स, ठीक। बायोलॉजिकल वाटर बॉर्न डिसऑर्डर का मतलब क्या है, जो बायोलॉजिकली आपको होने वाले हो, ठीक है। जैसे कि क्या हुआ, इन्फेक्टिव पैथोजेंस, जिसमें अपने वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, हेलीमिन्थिस, ठीक है, ये सारी चीज़ आती हैं। तो आपको वायरस की वजह से वायरल हेपेटाइटिस ए हो सकता है, पोलियोमाइलाइटिस, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। बैक्टीरिया वजह से टाइफॉइड, ठीक है, पैराथायरॉयड फीवर, बेसिलस, ठीक है, ये सारी सारी डायरिया, कॉलरा, ये सब हो सकती हैं। प्रोटोजोअन्स, इनकी वजह से अमीबियासिस हो सकती है, हेलीमेंथिस की वजह से राउंड वॉर्म, ठीक है, थ्रेड वॉर्म, ये सारे के सारे क्या होते हैं, पॉजिटिव एजेंट्स होते हैं जो कि water के साथ मिल जाते हैं और water को कंटामिनेट करके जिसको अपन कंजप्ट कर लेते हैं, इस वजह से अपने ये सारी डिसीज़ देखने को मिलती हैं। तो ये होती है अपनी बायोलॉजिकल वाटर बॉर्न डिसीज़, ठीक है। आगे देखते हैं केमिकल वाटर बॉर्न डिसीज़, ठीक है। तो यार अपनी यहाँ पे बायोलॉजिकल तो काफ़ी सिंपल थी, लेकिन केमिकल वाली थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं, पहले नंबर देखते हैं अपन नाइट्रेट्स, ठीक है।
In infants high nitrates contain water associate with methemoglobin that leads to cyanosis. Cyanosis पढ़ोगे आप Physiology में यार, ठीक है, तो वहाँ प्रैक्टिकल होता है साइनोसिस के लिए। तो क्या होता है यार, जो नाइट्रेट्स होते हैं, ठीक है, नाइट्रेट्स क्या करते हैं, हीमोग्लोबिन के साथ कंबाइन कर जाते हैं और फॉर्म करते हैं मैट हीमोग्लोबिन। तो यार नाइट्रेट की हीमोग्लोबिन से कम्बिनेशन होने की वजह से जो बॉडी में जो अपने कलर दिखने लगता है वो अपना हो जाता है ब्लू कलर, ठीक है, उसी को अपन बोलते हैं साइनोसिस। साइनोसिस अगर आपको देखना है बॉडी में तो टू टाइप से देख सकते हो, एक होती है पेरीफेरल और दूसरी होती है सेंट्रल, ठीक है। पेरीफेरल मतलब कि जो आपके नेल बेड्स होते हैं उनमें देखी जाती है, सेंट्रल में आप अपने माउथ में देख सकते हो यार, ठीक है, टंग के नीचे देख सकते हो, ये सारे के सारे अपने सेंट्रल देखी जाती है। जनरल इंट्रोडक्शन दे दिया कि आप भूलो ना इस चीज़ को, ठीक है। आगे चलते हैं, फ्लोराइड का देखते हैं, फ्लोराइड क्या करवाता है। Fluoride moulting of the dental enamel, ठीक है, जो एनिमल होता है ना अपने दांतों का, ठीक है, जो कि हार्ड सब्सटेंस से बना होता है, तो उसमें फ्लोरोसिस हो जाती है। क्या होता है कि ऐसे मान के चलो कि आपका एक वाइट कलर का टीथ है, ठीक है, ये काफ़ी अच्छा बना दिया मैंने, दिख रहा होगा, ठीक है, तो क्या कुछ ऐसा रहता है, नहीं, ठीक है, ये आपका टीथ हो गया। तो इसमें क्या रहता है, जो यहाँ पे इसमें ना कुछ कलरेड पिगमेंट्स आ जाते हैं, ठीक है, इसी को बोलते हैं अपन फ्लोरोसिस। आपने कई लोगों के देखे होंगे जो टीथ होते हैं ना उसमें पिगमेंटेशन दिखते हैं ब्लैक कलर से, ठीक है, कुछ थोड़े येलोइश से भी होते हैं, तो ये होते हैं फ्लोराइड की वजह से। अब बात करते हैं साइनाइड की। Causing anoxia by chelating ferric ions in the cytochrome A three complex with mitochondria, thereby inhibits mitochondrial respiratory chain, ठीक है। अब आप एक चीज़ यहाँ देखना, ठीक है, मैंने आपको पढ़ा रखा है बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन पूरा। तो अपना जो साइटोक्रोम, ठीक है, साइटोक्रोम ए थ्री होता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होती है, तो उसके कॉम्प्लेक्स में एक कैरियर होता है जो कि अपने इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करवाता है, ठीक है। तो क्या होता है साइटोक्रोम के अंदर, क्या होता है साइटोक्रोम के अंदर भी क्या होता है, हीम होता है। एक चीज़ याद रखना, साइटोक्रोम में हीम होता है, हीमोग्लोबिन में भी हीम होता है। तो यहाँ पे ए अपना जो आयरन है वो रहता है प्लस टू, रिवर्सिबली कन्वर्ट होके ये बनाता है अपना एफ ई थ्री में, ठीक है, फेरिक में, फेरस से फेरिक में जा रहा है। तो क्या होगा, जो साइनाइड होता है वो चिलेट कर लेता है, चिलेटिंग मतलब कि उसके साथ ऐड हो जाएगा, जो सी एन माइनस है वो यहाँ पे देखो सी एन माइनस, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, साइनाइड अब माइनस है और इलेक्ट्रॉन भी अपना माइनस होता है, तो यहाँ पे इसको रिड्यूस करने के लिए फेरिक जो आयरन है, ठीक है, फेरिक फॉर्म में, ठीक है, उसको रिड्यूस करने के लिए साइनाइड उसके साथ चिलेट कर जाता है। इस वजह से अपना एफ ई टू प्लस में नहीं जा पाता है जो मेनली, ठीक है, जो जाना चाहिए था। तो इस चिलेटिंग की वजह से जो आपकी चल रही थी ना इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, वो यहाँ पे इनहिबिट्स हो जाती है। तो ये काम होता है साइनाइड का। तो पूरी biochemistry लिंक कर करके पढ़ोगे ना यार, तो आपको ना ऐसा लगेगा कि मेरे को अब पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। अब देखो फोर्थ देखते हैं लीड। लीड मतलब पीबी, ठीक है। Lead toxics to the both central and PNS, जो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरीफेरल नर्वस सिस्टम।
उन दोनों के लिए टॉक्सिक होता है। क्या होता है, लीड्स इनहिबिट्स, किसको इनहिबिट्स करता है, एक एंजाइम रहता है, ठीक है, डेल्टा अमीनो लीवोलेनिक एसिड, जिसे अपन ए एल ए डिहाइड्रेटेस भी बोलते हैं, ठीक है। ये एंजाइम होता है यार, ठीक है, इस एंजाइम को ये कर देगा इनहिबिट्स, ठीक है। और क्या होता है, ए एल ए सिंथेस, ये अपन ने कहाँ पढ़ा था, A L A synthase, delta amino levulinic acid synthase enzyme अपन ने cholesterol synthesis and ketone body synthesis में पढ़ा था। अगर आप भूल गए हो तो जाके रिवाइज कर लेना एक बार, ठीक है। थर्ड देखते हैं, ठीक है, फेरोचिलेटेस एंजाइम, ठीक है, यहाँ पे भी क्या कर देता है, इसको इनहिबिट्स कर देता है। आगे बढ़ते हैं, आर्सेनिक को देखते हैं। आर्सेनिक भैया क्या करवा रहा है यहाँ पे, arsenic inhibits the sulfhydryl groups of enzymes, ठीक है, and inter with interfere with cellular metabolism. क्या होता है यार कि अपने एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, तो एंजाइम्स के पास जहाँ पे सल्फाहाइड्रिल ग्रुप्स लगे होते हैं ना, ठीक है, जो कि उनकी एक्टिविटी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट्स होते हैं, ठीक है, तो वो उनको इनहिबिट्स कर जाते हैं। इस वजह से जो सेलुलर मेटाबॉलिज्म चल रहा था, सेल वहाँ पे एंजाइम्स तो इनहिबिट्स हो गए, ठीक है, इंटरफेयर कर रहे हैं उनको, इस वजह से सेलुलर मेटाबॉलिज्म चल रहा था तो उसमें भी इंटरफेयर हो जाता है। Cause intravascular haemolysis leads to haemoglobinaemia and haemoglobin urea. क्या होता है कि ऐसे आपकी ये वेसल है, ठीक है, ये आपको दिख रही है, अगर यहाँ पे कोई डैमेज आ जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे कोई डैमेज आ गया तो क्या होगा, इसकी वजह से जो उसके अंदर, ठीक है, जो अपना हीमोग्लोबिन वगैरह था तो वो अपना और बाहर निकल के आएगा, ठीक है, ब्लड में जाएगा, ठीक है, तो क्या होगा वहाँ से जो हीमोग्लोबिन था, ठीक है, आप जैसे मान के चलो कि इंट्रावास्कुलर हीमोलाइसिस हुई, तो ऐसे आप ये देखिए सेल था, ठीक है, आपको जूम करके बताना पड़ेगा, ये देखिए अपन यहाँ पे कलर भी कर लेते हैं चेंज, ठीक है, यहाँ पे ये सेल है, ठीक है, इसके अंदर हो रही हीमोलाइसिस, जब हीमोलाइसिस होगा तो हीम निकल के आएगा बाहर, ठीक है, तो फिर क्या होगा, बाहर निकल के आएगा तो वो अपनी ब्लड वेसल में आएगा, ठीक है, अब वो ब्लड वेसल में आ जाएगा तो जो ब्लड में उसका अमाउंट बढ़ रहा है, ठीक है, तो क्या होगा वहाँ पे हीमोग्लोबिन ईमिया, ठीक है, तो जो वहाँ पे उसका जो हीमोग्लोबिन वाला पार्ट था जो वहाँ पे अपना टूटा था, ठीक है, चारों चेन वो अपनी ब्लड में आ जाती हैं, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे क्या हो रहा है, हीमोलाइसिस हो रहा है इंट्रावास्कुलर, तो वो वहाँ पे आ गई। जब हीम अपना, ठीक है, जो अपना हीमोग्लोबिन है अपना, वो अपना ब्लड में आ रहा है, तो ब्लड में आने की वजह से उसका अमाउंट ब्लड में क्या हो रहा है, इंक्रीज कर जा रहा है, इस वजह से अपना क्या हो रहा है, हीमोग्लोबिन ईमिया, मतलब ब्लड में हीमोग्लोबिन बढ़ रहा है, ठीक है, और क्या हो रहा है, हीमोग्लोबिन यूरिया। अब क्या होगा, ब्लड में ज़्यादा होगा हीमोग्लोबिन तो वो पास होके निकल जाएगा अपना यूरिन में, तो उसी कंडीशन में बोलेंगे अपन हीमोग्लोबिन यूरिया, ठीक है। Toxic effect of arsenic leads to cramps and paralysis leads to death. क्या होता है यार कि जब आपके पास लीड की, सॉरी आर्सेनिक की ज़्यादा टॉक्सिसिटी हो जाती है तो इस वजह से क्या होते हैं, बॉडी में क्रैम्प्स आने लगते हैं और बॉडी पैरालाइज भी कर जाती है, तो इस वजह से डेथ हो सकती है। अब देखते हैं मरकुरी का, ठीक है, मरकुरी का क्या काम है। मरकुरी क्या होती है, बीइंग लिपिड सॉल्यूबल, ठीक है। अब अगर लिपिड सॉल्यूबल है यार मरकरी, जो अपनी एच जी से डोनेट करते हैं अपन, ठीक है, ठीक है। तो क्या होता है, ये अपने लिपिड के साथ सॉल्यूबल कर गई तो क्या होगा, लिपिड तो यार अपनी बॉडी में स्टोर होकर रह जाता है, तो मरकरी अपनी बॉडी में स्टोर कर जाएगी, ठीक है, और स्टोर कर जाती है। और क्या करवाता है mercury, cross the blood brain, blood जो ब्लड का ब्रेन का बैरियर था ना, ठीक है, उसको क्रॉस कर जाता है, ठीक है। Physiology में इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ठीक है, ब्लड ब्रेन बैरियर, ठीक है। तो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर जाता है, एट लीस्ट यार प्लेसेंटा का भी क्रॉस कर जाता है, ठीक है। अगर प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाएगा तो क्या होगा, जो बेबी होगा ना उसके अंदर भी मरकरी का लेवल चला जाएगा, ठीक है। रिटेन्ड बाय दी किडनी, इसको किडनी रिटेन कर लेती है, and brain causes neurological disorders और डेथ। अगर ब्रेन में पहुंच जाएगा यार ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके, तो वहाँ पे डेथ के अपने को सिम्टम्स देखने, सिम्टम्स क्या डेथ हो ही जाएगी वहाँ पे, ठीक है। और जो सिम्टम्स देखने को बोलते हैं वो अपने को मिलते हैं न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स वगैरह के, ठीक। कैडमियम को देखते हैं, कैडमियम क्या करवाता है, cadmium accumulates primary in the kidney, kidney के साथ ही एक्यूमुलेट कर जाता है प्राइमरी, ठीक है। पोटेंट अनकपलर्स, ठीक है, इसको अभी बताऊंगा मैं, ठीक है, ऑफ ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। जब मैं आपको बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन पढ़ा रहा था तो मैंने आपको सेपरेटली बताया बेटा कि अनकपलर्स क्या होते हैं, फिजियोलॉजिकल अनकपलर्स क्या होते हैं, ठीक है। और उसके बाद मैंने आपको आयनोपोर्स भी पढ़ाए थे। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट्स होते हैं, इनको आप स्किप मत करो बिल्कुल भी अनकपलर्स, क्योंकि इनसे एमसीक्यू आते हैं डायरेक्ट, बिल्कुल दो तीन एमसीक्यू फंस जाते हैं कभी कभी, ठीक है। तो कैडमियम क्या होता है, पोटेंट अनकपलर्स। तो रिवीजन करवा देता हूँ, अनकपलर्स क्या करवाते हैं, ये मेरा क्या है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, इसकी क्या है इंट्रामेम्ब्रेन स्पेस, ये अपनी क्या है इनर माइटोकॉन्ड्रिया मेम्ब्रेन स्पेस, ठीक है, और ये मेरी आउटर। तो क्या होता है यहाँ पे, तो मेरा अरेंजमेंट होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में क्या होता है, जो हाइड्रोजन अंदर के रहते हैं ना, वो इस हाइड्रोजन को उठा के इंट्रा मेम्ब्रेन की स्पेस में डाल देते हैं, ठीक है। तो अंदर हाइड्रोजन पहुंच गए तो यहाँ पे एक बनता है पोटेंशियल ग्रेडियंट, ठीक है, हाइड्रोजन पोटे-, पोटेंशियल, ठीक है, ग्रेडियंट, ठीक है। तो इस पोटेंशियल ग्रेडियंट की वजह से क्या होता है कि अभी ग्रेडियंट तो बन गया, इसी की वजह से अपनी एटीपी जनरेट होने वाली है, ठीक है। अब क्या होता है कि आयनोपोर्स क्या करते हैं, एक चैनल टाइप का बनवा देते हैं, ठीक है, अनकपलर्स, ठीक है। तो उस चैनल्स के थ्रू ये हाइड्रोजन वापस से अंदर आ जाते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। इस वजह से जो ग्रेडियंट बन रहा था वो डिसरप्ट हो जाता है और हीट का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। ये काम होता है अनकपलर्स का, ठीक है। तो मैंने आपको रिवाइज करवा दिया है कंसेप्ट वापस से, ठीक है। तो यही था अपना सारा का सारा, इसको आप अच्छे से एक बार और पढ़ लेना, क्योंकि यार मान के चलो आप पढ़ के नहीं गए, हाँ मुझे पता है कि आपको आता है Water Pollution, ठीक है, बट मतलब इतना भी मुझे पता है कि एग्ज़ाम टाइम पे आपको इतना एक्यूरेट नहीं आएगा जितना मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। और वहाँ पे यार क्या होता है कि कोई भी बंदा पूरी साल मेहनत कर रहा है, ठीक है, तो वो ऐसे छोटे छोटे टॉपिक्स जब आ जाते हैं ना तो बंदा वहाँ बीट कर जाता है यार, जो उसको लिखना चाहिए वो वो नहीं लिख पाता है। सारे तो खूब अच्छे से लिख के आ रहा है बिल्कुल मस्त, ठीक है, लेकिन ऐसे दो तीन अगर क्वेश्चन फंस जाते हैं ना छोटे मोटे टॉपिक्स के, और वहाँ पे वो बीट कर जाता है, तो वहाँ बहुत बेकार लगता है कि मैं पूरा पेपर मैंने अच्छा किया, बट ये छोटे छोटे ठुल्लू से जो टॉपिक्स आ गए इनकी वजह से मेरा पेपर ख़राब हो गया।
इसलिए सारे टॉपिक अपने को अच्छे से पढ़ के जाने, किसी को कोई छोटा नहीं समझना है टॉपिक को, क्योंकि सारे टॉपिक्स अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। नोट्स वगैरह मेरे telegram channel से ले लेना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो यार मेरी तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो यार, क्योंकि उन लोगों की भी हेल्प हो सके वहाँ पे। और इसके बाद यार बड़ी अच्छे से पढ़ाई करो। Thank you for watching and keep learning.